हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छे चल रही होगी। तो दोस्तों, आप में से लाखों करोड़ों बच्चे जिस चीज का इंतजार कर रहे थे वो घड़ी आ गई है और यहाँ पे आपके लिए एक बहुत अच्छी खबर निकल के आ रही है। हम इसके बारे में आपको विस्तार से बताएंगे आखिर खबर क्या है। लेकिन उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं और आप भी रेलवे की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पे आपको लगातार अपडेट मिलता रहेगा। खबर आज के न्यूज़पेपर की है और खबर आपको खुश कर देने वाली है। तो आइए इसके बारे में हम आपको सबसे पहले विस्तार से बताते हैं कि पूरी खबर है क्या। रेलवे में नौकरी की आस लगाए बैठे योग्य अभ्यर्थियों की अब वेटिंग में भी लॉटरी लग सकती है। भर्ती प्रक्रिया पूरी होने के बाद खाली हुई सीटों को अब वेटिंग लिस्ट में शामिल अभ्यर्थियों से भरा जाएगा। इस संबंध में रेलवे भर्ती कंट्रोल बोर्ड ने निर्देश जारी कर दिए हैं। देश के रेलवे भर्ती बोर्ड पर नियंत्रण करने वाले रेलवे भर्ती कंट्रोल बोर्ड ने सभी रेलवे भर्ती बोर्ड अध्यक्षों को आदेश दे दिया है। अब समझिए कि इसका मतलब क्या है। जैसे मान लीजिए आप दो चार नंबर से मेरिट लिस्ट से बाहर हो गए हैं और आपके सारे पद नहीं भरे जा पा रहे हैं, मतलब एक लाख तीन हजार सात सौ उनहत्तर जो पद निकले हैं इन पर प्रक्रिया पूरी नहीं हो पा रही है, बच्चे रह जा रहे हैं या पद खाली रह जा रहे हैं, तो उन पे आपको बुलाया जाएगा। उन पदों को पूरा करना अनिवार्य है। नई भर्ती में इनमें से किसी पद को शामिल नहीं किया जाएगा। तो आप में से जो बच्चे थोड़ा परेशान थे कि सर हम दो चार नंबर से फेल हो गए हैं, उनको यहाँ पे अवसर मिल सकता है। आइए आगे पढ़ लेते हैं और खबर क्या है कि भर्ती परीक्षा पूरी होने के बाद यदि कोई पद किसी अभ्यर्थी के ड्यूटी ज्वाइन नहीं करने, प्रशिक्षण के दौरान नौकरी छोड़ देने, ज्वाइनिंग के बाद नौकरी पर नहीं आने अथवा अन्य किसी कारण से खाली रह जाता है तो उसे वेटिंग लिस्ट से ही भरा जाएगा, उसे नई भर्ती नहीं माना जाएगा। यह प्रक्रिया एक साल में पूरी करनी होगी, यानी भर्ती पूरी होने के बाद एक साल में कोई पद रिक्त होता है तो उसे वेटिंग लिस्ट वाले पैनल से भर दिया जाएगा। आइए आगे जान लेते हैं। अब तक ये होता था, रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से रिक्त पदों के लिए तीन गुना अधिक अभ्यर्थियों को शामिल किया जाता है। परीक्षा परिणाम और इंटरव्यू में तीन गुना अधिक अभ्यर्थी बुलाए जाते हैं। ऐसे में मेरिट के आधार पर अभ्यर्थियों को रिक्त पदों पर भर दिया जाता है। शेष अभ्यर्थी बिना नौकरी के ही रह जाते हैं। जबकि रेलवे भर्ती बोर्ड भर्ती प्रक्रिया पूरी होने के बाद रिक्त होने वाले पदों को नहीं भरते, उसे रिक्त मानकर छोड़ दिया जाता है। इन पदों को अगली भर्ती में शामिल किया जाता है। ऐसे में उन अभ्यर्थियों के साथ अन्याय हो रहा था जो पूरी भर्ती प्रक्रिया करने के बाद अंतिम पैनल में शामिल हुए, किंतु पद कम होने के कारण नियुक्ति नहीं मिल सकी। परंतु अब वेटिंग लिस्ट में शामिल हुए अभ्यर्थियों को नौकरी मिलने की संभावना बढ़ जाएगी। पद रिक्त होने पर उन्हें नौकरी मिल जाएगी। तो ये आपके लिए बड़ी अच्छी खबर आ रही है। और ऐसे विद्यार्थी जो थोड़ा सा कम नंबर वाले थे उनको यहाँ पे सिलेक्शन के चांस बढ़ जाएंगे। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो को मैक्सिमम शेयर करिए और नीचे हमारी टेलीग्राम का लिंक है और हमारी वेबसाइट का लिंक है, तुरंत ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहां पे आपको फ्री Study Material मिलेगा हर एग्जाम के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।